नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Crazy Gk Trick के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं दिनेश साहू और हम आज बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, सौर मंडल या फिर solar system, ठीक है, जो कि एसएससी का एक ट्रेंडिंग टॉपिक है। देखिए, पिछले तीन चार सालों में जो एसएससी के जितने भी एग्जाम होते हैं, इसमें जो एसएससी का ट्रेंड रहा है, ठीक है, तो इस ट्रेंड को देखते हुए मैंने आपके सामने कुछ टॉपिक निकाल के लाए हैं जो कि इंडियन और world geography के हैं, ठीक है। तो लगभग मैंने यहाँ पर छह टॉपिक निकाले हैं, ठीक है। ये छह टॉपिक देखिए यहाँ पर लिखे हुए हैं, जैसे कि सौरमंडल, उसके ग्रह, महाद्वीप, महासागर, ड्रेनेज सिस्टम हो गया, बायोस्फीयर रिजर्व हो गया, भारत का भौगोलिक विभाजन हो गया और माउंटेन्स या फिर पर्वत हो गए, ठीक है। तो ये छह ऐसे टॉपिक हैं, इन टॉपिकों से एसएससी लगातार 2019 की बात कर लीजिए, 20 की बात कर लीजिए, 21, 22, है ना, तो पिछले तीन चार सालों में लगातार जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इन टॉपिक इन टॉपिक्स से सर्वाधिक क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और आगे भी जो एसएससी के एग्जाम होने वाले हैं, अगले एक दो महीने में जो एसएससी के एग्जाम हैं, ठीक है, तो इन एग्जामों में भी इन टॉपिकों से एग्जाम में आने की संभावना बहुत अधिक है, ठीक है। इसलिए इन सभी टॉपिकों को मैं आपको एक एक करके डिस्कस कराऊंगा। आज का जो हमारा टॉपिक है, ये पहला टॉपिक रहेगा solar system और उसका ग्रह और ग्रह या फिर ऐसा बोल लीजिए कि जो यूनिवर्स होता है उससे रिलेटेड क्वेश्चन, ठीक है। तो आज का हमारा टॉपिक इसी से रिलेटेड होने वाला है, ठीक है। पूरा सेशन कैसे होने वाला है तो थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, एमसीक्यूज प्लस थ्योरी साथ साथ में चलेगी। एक क्वेश्चन आएगा एमसीक्यूज फॉर्म में, उसके साथ ही आपको मैं थ्योरी डिस्कस कराऊंगा, ठीक है। क्योंकि इनमें से मैक्सिमम टॉपिक जो है, जैसे कि solar system, ये ऑलरेडी मैंने यूट्यूब पर पढ़ा रखा है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर आप GEOGRAPHY BY SAHU SIR वाली प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हो, वहां पर आपको इनमें से मैक्सिमम टॉपिक मिल जाएगा, ठीक है। solar system मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा रखा है, ठीक है। जो ड्रेनेज सिस्टम है भारत का, है ना, जैसे कि आप देखेंगे हिमालयी नदियां हो गई, ब्रह्मपुत्र, गंगा, सिंधु, ठीक है। इसके अलावा कुछ प्रायद्वीपीय भारत की नदियों को भी मैंने पढ़ा रखा है, तो ये भी आप GEOGRAPHY BY SAHU SIR वाली प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, बहुत सारे लेक्चर आपको इसके मिल जाएंगे, ठीक है। भौगोलिक विभाजन भी मैंने आपको पढ़ा रखा है, भारत का सामान्य परिचय भी आपको पढ़ा रखा है, और माउंटेन्स के लेक्चर भी आपको मिल जाएंगे। पूरा का पूरा हिमालय का जो फिजिकल डिवीजन वाला पार्ट है ये मैंने आपको पढ़ा रखा है, ठीक है। इसके अलावा जितने भी मध्य भारत और दक्षिण भारत के माउंटेन पीक्स हैं ये भी मैंने आपको पढ़ा रखी हैं, और विश्व की भी पर्वत आप मैंने आपको पढ़ा रखे हैं। तो इसमें से मैक्सिमम टॉपिक तो मैंने आपको पढ़ा रखे हैं, ठीक है। तो डिटेल में पढ़ने की हमें जरूरत नहीं है, आप मेरी प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं और वहां से आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। यहाँ पर हम एमसीक्यूज फॉर्म में चलेंगे और साथ ही साथ थ्योरी भी डिस्कस करेंगे, और कोशिश ये भी करेंगे कि आगे कहां से क्वेश्चन आ सकते हैं उनको भी हम यहां पर डिस्कस करें, ठीक है।
दो लेक्चर बचे जैसे कि बायोस्फीयर रिजर्व और महाद्वीप महासागर, ठीक है। तो इसको भी हम यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश करेंगे आगे आने वाले लेक्चर में कि ज्यादा से ज्यादा हम थ्योरी पार्ट इसका डिस्कस करें, ठीक है। चलिए सीधे हम टॉपिक को स्टार्ट करते हैं और पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले जो solar system या फिर सौरमंडल है इसको मैंने ऑलरेडी पढ़ा रखा है। ये लेक्चर का थंबनेल है, पूरा का पूरा लेक्चर आपको मिल जाएगा। लगभग चार लाख से ज्यादा व्यूज हैं इस टॉप, इस पर्टिकुलर टॉपिक में, ठीक है। तो आप GEOGRAPHY BY SAHU SIR वाले प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। सौरमंडल को मैंने वहां पर डिटेल में पढ़ा रखा है। चलिए पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से स्थलीय ग्रह की पहचान कीजिए, ठीक है। अब यहां पर जो भी मैंने क्वेश्चन रखे हैं ना, सारे पिछले तीन चार सालों के ही रखे हैं। मैक्सिमम क्वेश्चन आपको दो हज़ार बाईस के मिलेंगे, ठीक है, दो हज़ार उन्नीस के भी कुछ क्वेश्चन मिलेंगे। तो प्रीवियस तीन चार सालों में जो क्वेश्चन है वही मैंने यहाँ पर रखे हैं और आगे कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं वो भी हम साथ साथ यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से स्थलीय ग्रह की पहचान कीजिए, ठीक है। टेरेस्ट्रियल जो प्लेनेट होते हैं इनकी आपको पहचान करना है। तो चार ऑप्शन में देख लेते हैं, पहले इसका हम आंसर, फिर डिटेल में भी इसको हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो क्या आंसर हो जाएगा इसका, अरुण, बृहस्पति, बुध या फिर वरुण। तो इसका आंसर हो जाएगा मरकरी या फिर जो बुध ग्रह है, ठीक है। सबसे पहला ग्रह है ये बुध और सबसे छोटा ग्रह भी है। इसको हम बोलते हैं स्थलीय ग्रह या फिर टेरेस्ट्रियल प्लेनेट, ठीक है। थोड़ा सा हम डिटेल डिस्कस करते हैं। देखिए ये हमारा पूरा solar system है, ठीक है। solar system में आपको पता ही होगा आठ ग्रह हैं। कौन कौन से आठ ग्रह हैं? बुध है, शुक्र है, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, या फिर इंग्लिश में बोलूं मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स, इसके अलावा जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून, ठीक है। ये आठ हमारे solar system में ग्रह हैं। सबसे छोटा कौन सा है? मरकरी या फिर बुध, उससे बड़ा या फिर लगभग पृथ्वी के जो बराबर ग्रह है वो कौन सा है? शुक्र है, ठीक है। तो ये जो चार ग्रह आपको दिख रहे हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, इन चारों ग्रहों को कहा जाता है पार्थिव ग्रह, टेरेस्ट्रियल ग्रह या फिर स्थलीय ग्रह के नाम से हम इनको जानते हैं। इनको क्यों बोलते हैं स्थलीय ग्रह? क्योंकि इनकी जो क्रस्ट है या फिर इनकी जो सतह है वो कैसी है? कठोर है। कैसी है? कठोर है। जैसे पृथ्वी की सतह कठोर है, है ना, चट्टानें पाई जाती हैं, कठोर चट्टानें पाई जाती हैं, उसी प्रकार से इन चारों ग्रहों में भी कठोर चट्टानें पाई जाती हैं, ठीक है। इनको हम पार्थिव ग्रह भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये सारे ग्रह पृथ्वी के जैसे हैं। अब पृथ्वी के जैसे से मतलब ये नहीं कि इनमें जीवन संभव है, है ना, मतलब इनकी बनावट, इनमें कठोर क्रस्ट पाई जाएगी, ठीक है। ये सभी जो समानताएं हैं ये इनमें पाई जाती है। इसके अलावा दूसरी समानताएं क्या है कि ये सूर्य के पास हैं, सूर्य के नजदीक स्थित ग्रह हैं और आकार में छोटे ग्रह हैं। तो इन चारों को हम बोलते हैं पार्थिव ग्रह, स्थलीय ग्रह या फिर आंतरिक ग्रह के नाम से भी इनको जाना जाता है, है ना। अगले एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि आंतरिक ग्रह किसको बोलते हैं, ठीक है, तो या फिर पार्थिव ग्रह किसको बोलते हैं। तो आपको पता होना चाहिए ये जो चार ग्रह हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, इनको हम आंतरिक ग्रह, पार्थिव ग्रह, स्थलीय ग्रह या फिर टेरेस्ट्रियल प्लेनेट के नाम से जानते हैं, ठीक है। इनर प्लेनेट भी इनको हम बोलते हैं।
इसके अलावा जो चार ग्रह आप यहां पर देख रहे हैं, बृहस्पति, ठीक है, शनि, अरुण और वरुण, ये जो चार ग्रह हैं इनको हम क्या बोलते हैं? इनको हम जोवियन ग्रह, जोवियन प्लेनेट बोलते हैं, या फिर हम इनको गैसीय ग्रह भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गैसीय पिंड, गैसीय ग्रह भी बोलते हैं, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा आपको दूसरी इमेज में लेकर चलता हूं, ठीक है। यहां पर देखिए, ठीक है, ये जो आपको चार ग्रह दिख रहे हैं यहां पर, ठीक है, ये जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून, ठीक है। इसमें से जो जुपिटर और सैटर्न है, जुपिटर और सैटर्न है, इनको हम बोलते हैं गैसीय दानव, गैसीय दानव, क्योंकि ये जो दो ग्रह हैं, ठीक है, इनमें गैसेस ज्यादा पाई जाती हैं, है ना, गैसों से बने हुए हैं, गैसें ज्यादा पाई जाती हैं, इसलिए इनको हम गैसेस जाइंट या फिर गैसीय दानव भी बोलते हैं, ठीक है। और जो यूरेनस और नेपच्यून है इनको हम बर्फ दानव बोलते हैं, ठीक है, बर्फ दानव बोलते हैं, या फिर आइस जाइंट भी इनको हम बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये जो यूरेनस और नेपच्यून है ये सूर्य से इतना दूर हैं, सन से इतना दूर हैं कि यहाँ पर बर्फ की चट्टानें पाई जाती हैं और जो ठंडी गैस होती है मीथेन वगैरह, तो ये सभी यहाँ पर पाई जाती हैं, इसलिए इनको हम आइस जाइंट या फिर बर्फ दानव बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना, और इन चारों को भी कभी-कभी गैसीय दानव कह दिया जाता है, ठीक है। तो आगे यहां से भी क्वेश्चन आ सकता है, आपको याद रखना है महत्व, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बौना ग्रह मुख्य क्षुद्र ग्रह बेल्ट में स्थित है? ठीक है, अब पहले आपको इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले पता होना चाहिए कि क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं, ठीक है, तभी आपसे बनेगा ये क्वेश्चन, ठीक है। तो पहले हम इसका आंसर देख लेते हैं, फिर आगे हम डिस्कस करेंगे। तो एरिस, मैकमैक, सेरिस या फिर होमिया, तो ये जो चारों ऑप्शन आपको दिख रहे हैं ये क्या हैं? ये हैं बौने ग्रह, ठीक है, बौने ग्रह, इनको हम बोलते हैं बौने ग्रह, या फिर इनको हम बोलते हैं ड्वार्फ प्लेनेट, ठीक है, इनको हम बोलते हैं ड्वार्फ प्लेनेट, ठीक है, जो आकार में छोटे होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। जो सीरीज ड्वार्फ प्लेनेट है या फिर बौना ग्रह है, ये कहां पर स्थित है? ये क्षुद्र ग्रह पेटी या फिर एस्टेरॉयड बेल्ट में स्थित है। चलिए थोड़ा सा हम इमेज की ओर चलते हैं और यहां पर डिस्कस करते हैं, ठीक है। क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं थोड़ा सा इसको भी हम समझ लेते हैं, ठीक है, यहां से भी आगे एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। अभी मैंने ये आपको चार स्थलीय ग्रह बताए थे, ठीक है, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ठीक है, और यहां पर मैंने आपको चार ये गैसीय ग्रह बताए थे, ठीक है। अब आप यहां पर देखेंगे सबसे चौथा नंबर का जो ग्रह है जिसको हम बोलते हैं मंगल, और यहां पर पांचवा ग्रह है जुपिटर जो कि सबसे बड़ा ग्रह है, ठीक है। तो मंगल और जुपिटर के बीच में आपको ये असंख्य ये छोटे-छोटे आकाशीय पिंड दिख रहे होंगे, ठीक है, आकाशीय पिंड दिख रहे होंगे, एक बेल्ट दिख रहा है, इसको हम बोलते हैं क्षुद्र ग्रह पेटी। क्या बोलते हैं? क्षुद्र ग्रह पेटी, या फिर इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं एस्टेरॉयड बेल्ट, ठीक है। ये है क्या? यहां पर लाखों करोड़ों की संख्या में छोटे बड़े अलग-अलग आकार के आकाशीय पिंड हैं जो कि सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं। ये कहां पाए जाते हैं? मंगल और बृहस्पति के बीच में पाए जाते हैं, ठीक है। अनियमित आकार के होते हैं, इनका आकार अलग-अलग होता है, किसी का छोटा होता है, किसी का बहुत बड़ा होता है, ठीक है। तो इसी क्षुद्र ग्रह पेटी में आपको यहां पर एक ड्वार्फ प्लेनेट भी मिलेगा जिसको हम बोलते हैं सीरिस।
ठीक है, एग्जाम में ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि जो सीरीज है ये क्या है, तो ये ड्वार्फ प्लेनेट है, आपको याद रखना है, जो कि क्षुद्र ग्रह पेटी में स्थित है। ठीक है, कुछ अन्य क्षुद्र ग्रह, ग्रहों की बात करूं, सॉरी कुछ अन्य ड्वार्फ प्लेनेट की बात करूं तो एक तो प्लूटो है यहाँ पर, है ना, जो कि 2006 से पहले ग्रह था, आपको पता ही होगा, आगे हम डिस्कस करेंगे। 2006 से पहले ये ग्रह कहलाता था, 9 ग्रह थे, लेकिन 2006 के बाद से 8 ही ग्रह बचे, इसको ग्रहों की श्रेणी से बाहर कर दिया गया। ठीक है, इसके अलावा मैकमैक आप देखेंगे, यहां पर जो आपको ये बहुत सारे आकाशीय पिंड दिख रहे हैं, इसको हम बोलते हैं, और इसको हम क्या बोलते हैं, क्यूपर बेल्ट। क्या बोलते हैं इसको हम, क्यूपर बेल्ट इसको हम बोलते हैं। जैसे क्षुद्र ग्रह बेल्ट है यहाँ पर, एस्टेरॉयड बेल्ट है, इसी से लगभग बहुत ज्यादा बड़ा यहाँ पर प्लूटो के बाद या फिर नेपच्यून के बाद बहुत अधिक अरबों खरबों पिंडों की एक पेटी है जिसको हम बोलते हैं क्यूपर बेल्ट। ठीक है, इसके बाद आपको ओरुट क्लाउड देखने को मिलता है और इसके बाद हमारा जो solar system है, सौर परिवार है, ये समाप्त हो जाता है। ठीक है, तो एक मैकमैक यहाँ पर आपको इसी क्यूपर बेल्ट में आपको मैकमैक एक पिंड देखने को मिलेगा जो कि बौना ग्रह है, प्लूटो यहां पर है, एक एरिस नाम का भी यहां पर आपको आ, बौना ग्रह देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो ये सभी बौने ग्रह हैं, आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन क्या आ सकता है, अगला क्वेश्चन एसएससी में आपका ऐसा आ सकता है, जैसे सीरीज का पूछ लिया, अब ऐसा आ सकता है कि इनमें से कौन सा बौना ग्रह है जो क्यूपर बेल्ट में स्थित है, तो आपको पता होना चाहिए एरिस और मैकमैक जो हैं ये क्यूपर बेल्ट का ही हिस्सा है। ठीक है, यहां से क्वेश्चन आ सकता है। मैंने जो नोटिस किया तो बौने ग्रह से काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, इसके अलावा जो उपग्रह होते हैं, सैटेलाइट हो गए तो होते हैं, इनमें से भी काफी ज्यादा एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, तो ये सभी बौने ग्रह होते हैं, आपको पता होना चाहिए। प्लूटो होता है, एरिस होता है, होमिया होता है, मैकमैक होता है और सीरीज होता है। इनकी लोकेशन भी मैंने आपको यहाँ पर बता दी, तो आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन हमारे सौर मंडल का एक बौना ग्रह है? देखिए फिर से बौने ग्रह से एक क्वेश्चन मैंने यहां पर रखा है। ठीक है, इनमें से आपको बताना है कि बौना ग्रह कौन सा है, अभी मैंने आपको डिस्कस कराया। ठीक है, फटाक से आपको चैट बॉक्स में, यदि आप लाइव देख रहे हैं तो चैट बॉक्स में, या फिर यदि आप रिकॉर्डेड देख रहे हैं इसको, ठीक है, तो आप कमेंट में इसका आंसर दीजिए। यूरोपा, कैलिस्टो, मैकमैक या फिर गैनीमीड। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी। जो मैकमैक है अभी मैंने आपको डिस्कस कराया था, ये ड्वार्फ प्लेनेट है या फिर बौना ग्रह है, है ना, अभी मैंने डिस्कस कराया था। यहाँ पर देखिए ये मैकमैक है, ठीक है, कहां पर स्थित है, यहाँ पर जो क्यूपर बेल्ट है यहाँ पर ही आपको मैकमैक देखने को मिलता है। ठीक है, तो ये बौना ग्रह है। बाकी के जो बचे हुए हैं यूरोपा, कैलिस्टो, गैनीमीड, ये सभी क्या हैं, तो ये तीनों क्या हैं, ये बृहस्पति जो जुपिटर है, बृहस्पति जो प्लेनेट है जो कि हमारे सोलर मंडल solar system का सबसे बड़ा ग्रह है, ये इसका ये सभी जो ये तीनों हैं ये इसके क्या है, उपग्रह हैं। ठीक है, बृहस्पति के उपग्रह हैं ये तीनों, यूरोपा, गैनीमीड सबसे बड़ा उपग्रह है, आपको पता ही होगा पूरे solar system का यदि कोई सबसे बड़ा उपग्रह है तो वो कौन सा है, गैनीमीड। और ये किसका उपग्रह है, तो ये बृहस्पति का उपग्रह है। तो याद रखना है सबसे बड़ा ग्रह भी बृहस्पति है आठों ग्रहों में से, और सबसे बड़ा उपग्रह भी कौन सा है, गैनीमीड है, जो कि बृहस्पति का ही उपग्रह है। ये बात आपको याद रखनी है, काफी महत्वपूर्ण, ठीक है। कैलिस्टो और यूरोपा भी बृहस्पति के ही क्या हैं, उपग्रह हैं, या फिर सैटेलाइट हैं, या फिर मून है, ठीक है। देखिए जुपिटर के कुछ जो उपग्रह है, यहां से भी क्वेश्चन आ सकता है, देख लेते हैं। जैसे कि आईओ एक उपग्रह है इसका, यूरोपा इसका एक उपग्रह है, गैनीमीड इसका उपग्रह है और कैलिस्टो इसका एक ग्रुप उपग्रह है। सबसे बड़ा गैनीमीड है और उसके बाद कैलिस्टो इसका सबसे बड़ा उपग्रह है, ठीक है। तो इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है बिग बैंग से, है ना, यूनिवर्स का एक क्वेश्चन है यहाँ पर। बिग बैंग सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके उद्भव की व्याख्या करता है, ठीक है। एसएससी सीएचएसएल 2021 का ये क्वेश्चन है, ठीक है। बिग बैंग थ्योरी आपको जानते ही होंगे, ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित है ये सिद्धांत, ठीक है। देखिए ब्रह्मांड की उत्पत्ति के संबंध में बहुत सारे सिद्धांत दिए गए, दोलन सिद्धांत दिया गया है ना, बिग बैंग सिद्धांत दिया गया, और भी बहुत सारे सिद्धांत दिए गए। इन सिद्धांतों में से सबसे ज्यादा सर्वमान्य जो थ्योरी है वो है अभी तक बिग बैंग, ठीक है। बिग बैंग या फिर हिंदी में इसको हम बोलते हैं महाविस्फोटक सिद्धांत, महाविस्फोटक सिद्धांत, या फिर इसका एक और नाम है एकल बिंदु सिद्धांत, एकल बिंदु सिद्धांत। ये सभी इसी के ही नाम है बिग बैंग के, ठीक है। बिग बैंग थ्योरी क्या थी, सबसे पहले इसका आंसर देख लेते हैं किससे संबंधित है। तो ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित है बिग बैंग थ्योरी। इसमें क्या कहा गया बच्चों, इसमें यह बोला गया कि आज से करीब 13.7 अरब वर्ष पहले, है ना, 13.7 अरब वर्ष पहले क्या था, इस ब्रह्मांड की जितनी भी एनर्जी है, ठीक है, वो एक छोटे से बिंदु में क्या थी, समाहित थी, है ना, जिसको सिंगुलैरिटी कहा गया, ठीक है, जिसको सिंगुलैरिटी कहा गया, ठीक है। जितनी भी वर्तमान में आप आकाश गंगाएं देखते हैं, ग्रह उपग्रह देखते हैं, तारे देखते हैं ना, जो भी हमारा यूनिवर्स बना है, आकाश गंगाएं बनी है, तो वो सभी एनर्जी एक छोटे से बिंदु में समाहित थी, ठीक है। तो जब इस बिंदु में इतनी ज्यादा एनर्जी थी तो क्या होगा, इसका आयतन बहुत ज्यादा होगा, है ना, इसका वॉल्यूम, आयतन बहुत ज्यादा होगा, इसका तापमान, टेम्परेचर बहुत ज्यादा होगा, इसका घनत्व बहुत ज्यादा होगा, है ना, ये सभी चीजें बहुत ज्यादा होंगी। और जब इतना ज्यादा ताप होगा, आयतन होगा, तो वो जो बिंदु है एक जगह स्थिर नहीं रह पाएगा और एक दिन उसमें विस्फोट हो जाएगा। और हुआ ऐसा ही, आज से 13.7 अरब वर्ष पूर्व इसमें विस्फोट हुआ और फिर उससे धीरे धीरे समय के साथ आकाश गंगाएं बनी, ग्रह उपग्रह बने, प्लेनेट बने और फिर जीवन की उत्पत्ति हुई, ठीक है। तो ये जो महा विस्फोटक सिद्धांत है, ठीक है, इस सिंगुलैरिटी जो ये था, कण था जिसमें विस्फोट हुआ, तो यही महाविस्फोटक सिद्धांत हमारे ब्रह्मांड की उत्पत्ति की व्याख्या करता है, ठीक है। तो याद रखना है बिग बैंग थ्योरी किससे संबंधित है, ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित है। और किसके द्वारा दिया गया था, तो जॉर्ज लेमेंटियर, जॉर्ज लेमेंतियर के द्वारा ये सिद्धांत दिया गया था, ठीक है। जर्मनी के खगोल शास्त्री थे जॉर्ज लेमेंतियर, इनके द्वारा ही इस सिद्धांत को दिया गया था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट दे दूं। यदि आप हमारे साथ जुड़ करके किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं या फिर आप मुझसे ज्योग्राफी डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, तो हमारी रूट एप्लीकेशन पर आपको डिफरेंट कोर्सेज मिल जाते हैं। इंडिविजुअल अलग अलग सब्जेक्ट आपको मिल जाएंगे, जैसे आपको पॉलिटी पढ़ना है, ज्योग्राफी पढ़ना है, इकोनॉमी पढ़ना है, मैथ्स पढ़ना है, इंग्लिश पढ़ना है, कोई भी एक सब्जेक्ट भी यदि आपको पढ़ना है तो इंडिविजुअल आप अलग अलग सब्जेक्ट परचेस कर सकते हैं। कोई जीएस का फाउंडेशन आप पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, तो आरंभ बैच भी आपको मिल जाएगा, इसमें लगभग ग्यारह आपको जीएस के सब्जेक्ट मिल जाएंगे बहुत कम प्राइस में। किसी भी एग्जाम की फाउंडेशन के लिए ये मजबूत है, ठीक है, ये आप परचेस कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लाइव और रिकॉर्डेड क्लासेस मिल जाती हैं, बाइलिंगुअल क्लास नोट्स मिल जाते हैं, टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज यहाँ पर मिल जाती है ना। क्वेरी के लिए ये नंबर है, यहाँ पर आप कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए D S C G T coupon code को पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना है, इंडियन ज्योग्राफी हो, world geography हो, रूट एप्लीकेशन पर आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर मिल जाते हैं, हमारी लाइव क्लासेस में रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिल जाती हैं, पीडीएफ्स मिल जाती हैं, टेस्ट मिल जाती हैं, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। एक साल तक की यहाँ पर वैलिडिटी भी आपको मिल जाएगी। चलिए, इसके अलावा हमारी Crazy Gk Trick की जो एक और एप्लीकेशन है, यहाँ पर भी डिफरेंट कोर्सेज अलग अलग एक्सपर्ट फैकल्टी से पढ़ सकते हैं जुड़ करके। मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए D S C G T coupon code को अप्लाई करना ना भूलें, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ठीक है, देखिए सेशन थोड़ा सा हम स्पीड में डिस्कस करेंगे, मैं साथ ही साथ थ्योरी भी आपको बताता जा रहा हूं, तो लेक्चर बहुत ज़्यादा लंबा ना हो जाए इसलिए थोड़ा सा हम स्पीड में यहाँ पर चलेंगे, ठीक है, क्योंकि आपका समय बहुत कीमती है, ठीक है। मेरा तो कुछ नहीं, मैं यहाँ पर दो घंटे का भी लेक्चर बना दूंगा, पर आपके एग्जाम बहुत नज़दीक हैं, दो घंटे आप नहीं दे पाएंगे, है ना। तो कम से कम टाइम में हमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करना है और आगे कहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं उनको भी यहाँ पर देख करके चलना है। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, निम्नलिखित में से किस खगोलीय पिंड का चारोन, ठीक है, चारोन नामक एक प्राकृतिक उपग्रह है, ठीक है। तो जो भी उपग्रह होती हैं, सैटेलाइट्स होते हैं या फिर मून, है ना, उपग्रह के लिए मून शब्द भी यूज किया जाता है, ठीक है, मून शब्द भी यूज किया जाता है, सैटेलाइट, ठीक है, सैटेलाइट शब्द भी यूज किया जाता है। जैसे कि आप देखेंगे चंद्रमा रात में आप चमकता हुआ देखते होंगे आकाश में, तो वो पृथ्वी का एक प्राकृतिक उपग्रह है, है ना। उसी प्रकार से बुध और शुक्र को छोड़ करके बाकी जो छह ग्रह हैं इनके भी प्राकृतिक उपग्रह होते हैं, ठीक है। तो चारोन नाम का जो प्राकृतिक उपग्रह है ये किसका है, ठीक है, होमिया का है, प्लूटो का है, मंगल का है या शनि का है? तो किसका है ये? ये प्लूटो जो एक ड्वार्फ प्लेनेट है, है ना, नेपच्यून के बाद अभी मैंने आपको डिस्कस कराया था, तो इसका ही चारोन नामक ये क्या है, उपग्रह है या फिर सैटेलाइट है ना। उपग्रह क्या होता है थोड़ा सा मैं आपको बता दूं।
जैसे जो मान लीजिए ये सूर्य है, है ना, ये हो गया सन, तो सन की परिक्रमा कौन करते हैं? ग्रह करते हैं, ठीक है। सन की परिक्रमा क्या करते हैं? ग्रह, जैसे अर्थ हो गया, है ना, जू, जुपिटर हो गया, मार्स हो गया, ये सभी ग्रह परिक्रमा करते हैं। उसी प्रकार से जो उपग्रह होता है वो उस ग्रह की परिक्रमा करता है। जैसे मान लीजिए जो चारोन नामक उपग्रह है, ठीक है, ये किसकी परिक्रमा करेगा? प्लूटो का उपग्रह है, है ना, प्लूटो का है तो प्लूटो की परिक्रमा करेगा चारोन। जैसे चंद्रमा है, चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह है तो किसकी परिक्रमा करेगा? पृथ्वी की करेगा, ठीक है। तो उपग्रह उस ग्रह की परिक्रमा करता है, ठीक है, याद रखना है। अब यहां पर कुछ मैंने आपको ग्रुप उपग्रह बताए हुए हैं, ये जरा आप देख लीजिए, है ना। सबसे पहले तो जो बुध और शुक्र हैं, है ना, इनका कोई भी उपग्रह नहीं है, इनका कोई भी मून नहीं है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि इनमें से किस ग्रह का उपग्रह नहीं है, तो मरकरी और वीनस, बुध और शुक्र, है ना, बुध और शुक्र जो कि सबसे पास स्थित ग्रह हैं सूर्य के, इनका कोई भी उपग्रह नहीं है, याद रखना, ठीक है। इसके बाद आता है अर्थ। अर्थ का एक ही प्राकृतिक उपग्रह है जिसको हम मून बोलते हैं या फिर चंद्रमा बोलते हैं, ठीक है। मार्स मंगल पर जाएंगे तो इसके दो उपग्रह हैं, यहां से भी बहुत क्वेश्चन आते हैं, इंपॉर्टेंट है। फोबोस और डीमोस, फोबोस और डीमोस ये दो प्राकृतिक उपग्रह किसके हैं? मंगल के हैं, ठीक है। जुपिटर की यदि हम बात करेंगे तो अभी मैंने आपको डिस्कस कराया था, आईओ हो गया, यूरोपा हो गया, गैनीमीड हो गया, कैलिस्टो हो गया। पूरे solar system में सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो गैनीमीड है, जो कि जुपिटर का उपग्रह है, ठीक है। इसके बाद बात करें सैटर्न या फिर शनि की, तो इसके भी बहुत सारे उपग्रह हैं, जिसमें से एक सबसे प्रमुख है टाइटन, है ना। टाइटन सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है गैनीमीड के बाद, तो आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा आपको बहुत सारे उपग्रह यहाँ पर दिख रहे होंगे, यूरेनस हो गया, नेपच्यून हो गया और प्लूटो। प्लूटो का कौन सा है? चारोन यहाँ पर आप देख रहे होंगे, ठीक है। इनके आपको कुछ कुछ जो मेन मेन है वो उपग्रह पढ़ करके रखना है, सबको रटने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, क्योंकि वर्तमान में आप देखेंगे तो सैटर्न के अभी हाल ही में मई 2023 में ही सैटर्न के लगभग बासठ के आसपास 60 से ज्यादा उपग्रह खोजे गए हैं ना। तो वर्तमान में शनि के उपग्रह 145 हो गए हैं, ठीक है। और जो जुपिटर है इसके कितने सैटेलाइट है तो लगभग 92 है, इसके भी अभी फरवरी में ही खोजे गए थे जुपिटर के, ठीक है। तो इतने तो आप उपग्रह याद कर नहीं सकते हैं ना, तो जो मेन मेन उपग्रह हैं इनको आप याद कर सकते हैं, यहां से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, है ना। मैं आपको जगह दे रहा हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें और इसको आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। निम्नलिखित में से किस ग्रह का कोई भी चंद्रमा नहीं है? अभी मैंने डिस्कस किया, चंद्रमा का मतलब क्या है? सैटेलाइट, है ना, प्राकृतिक उपग्रह। तो किसका नहीं है? शुक्र ग्रह जो है इसका कोई भी मून नहीं है, सैटेलाइट नहीं है शुक्र। इसके अलावा बुध ग्रह भी है, इसका भी कोई भी चंद्रमा नहीं है या फिर उपग्रह नहीं है। शनि के भी उपग्रह हैं, यूरेनस का भी उपग्रह है और बृहस्पति के भी उपग्रह हैं, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया उपग्रह से और ड्वार्फ प्लेनेट से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आए हैं, ठीक है, तो इनको आप अच्छे से पढ़ करके जाना।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बृहस्पति के पास 31 जुलाई 2020 तक कितने प्राकृतिक उपग्रह हैं? अब आप में से बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सर ये इस क्वेश्चन को रखने का क्या मतलब था, ठीक है, 31 जुलाई 2020, क्योंकि अभी तो बृहस्पति के हाल ही में फरवरी माह में कुछ उपग्रह खोजे गए थे, है ना, तो वर्तमान में बृहस्पति के 92 उपग्रह हो गए हैं, है ना, 12 उपग्रह खोजे गए थे ना बृहस्पति के फरवरी 2023 में, आपने करंट में पढ़ा होगा, तो यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना है। तो इसीलिए मैंने इस क्वेश्चन को रखा है कि जो यहाँ पर 31 जुलाई 2020 लिखा है, यहाँ पर अभी वाली डेट आ सकती है कि हाल, हाल ही में फरवरी 2023 में जो बृहस्पति के नए उपग्रह खोजे गए, तो इस समय बृहस्पति के उपग्रहों की संख्या कितनी है, तो 92 है। तो इस प्रकार का क्वेश्चन इस बार आ सकता है, तो ये आपको याद रखना है ना, इसलिए मैंने ये पुराना क्वेश्चन रखा है कि इस टाइप के क्वेश्चन भी आ सकते हैं। इसके अलावा मई 2023 में हाल ही में इसी महीने में, ठीक है, शनि के भी कुछ उपग्रह खोजे गए। कितने उपग्रह खोजे गए शनि के? बासठ। शनि के बासठ न्यू उपग्रह खोजे गए। इसके पहले शनि के कितने थे? 83 थे। तो वर्तमान में शनि के लगभग 145 उपग्रह हो गए हैं। तो यहां से भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो इसलिए मैंने ये क्वेश्चन आपके सामने रखा है, काफी महत्वपूर्ण, आपको याद रखना है, ठीक है। तो इसका आंसर तो हो जाएगा 79, क्योंकि ये 2020 का डेटा था, लेकिन वर्तमान में 92 सैटेलाइट बृहस्पति के हैं और लगभग 145 उपग्रह किसके हैं? शनि के हैं। ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं, बिल्कुल याद रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस ग्रह में उपग्रहों की संख्या सबसे अधिक है? अब ये भी पुराना क्वेश्चन ही मैंने यहां पर लिया है, ठीक है। इसका आंसर भी क्या होगा? शनि, क्योंकि ये कब का क्वेश्चन है? 2021 का क्वेश्चन है, और 2021 के डेटा के अनुसार या फिर 2021 में जब ये क्वेश्चन आया था उस समय शनि के उपग्रह ही सबसे ज्यादा थे, 83 थे, है ना। लेकिन वर्तमान में कितने हो गए हैं? 145 उपग्रह हो गए हैं, क्योंकि हाल ही में बासठ न्यू मून खोजे गए हैं मई 2023 में शनि के, तो याद रखना है, ठीक है। फरवरी में बृहस्पति के न्यू मून खोजे गए थे 12, और अभी हाल ही में मई में किसके? शनि के खोजे गए। तो वापस से यहां से क्वेश्चन रिपीट होगा, ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रकाश वर्ष या फिर लाइट ईयर जो है ये किसकी इकाई है? तो ये किसकी इकाई है? दूरी की इकाई है, या फिर बोलें ब्रह्मांड में, ठीक है, ब्रह्मांड में दूरी की इकाई है। अब देखो, यदि आपको अपने घर से पड़ोसी के घर जाना हो, एक शहर से दूसरे शहर जाना हो, एक देश से दूसरे देश जाना हो, ठीक है, तो दूरी को आप किलोमीटर में या फिर मीटर में माप सक, माप, माप सकते हैं, ठीक है, किलोमीटर में, मीटर में माप सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो ये दूरी होती है कुछ किलोमीटर्स की होती है, 100 किलोमीटर होगी, 1 किलोमीटर होगी, आधा किलोमीटर होगी, 100 मीटर होगी, या फिर 1000 किलोमीटर होगी, 2000 किलोमीटर। लेकिन जो ब्रह्मांड होता है बच्चों, यूनिवर्स होता है, ये इतना विशाल है, यहाँ पर जो दो पिंड होते हैं एक दूसरे से करोड़ों किलोमीटर की या फिर अरबों किलोमीटर की दूरी पर होते हैं, है ना। जैसे कि आप देखेंगे पृथ्वी, है ना, जो सन है, ठीक है, और हमारी अर्थ है, ठीक है, इसकी दूरी लगभग 15 करोड़ किलोमीटर है, ठीक है, इसकी दूरी कितनी है? 15 करोड़ किलोमीटर, जबकि सन से अर्थ तीसरा ग्रह है, तीसरे नंबर का ग्रह है, ठीक है। तो 15 करोड़ किलोमीटर, तो सो-, सोचिए यूरेनस, नेपच्यून और दो तारों के बीच की दूरी कितनी ज्यादा होती होगी, ठीक है। तो इसके लिए जो खगोल शास्त्री, शास्त्री होते हैं या फिर वैज्ञानिक होते हैं, उन्होंने कुछ ब्रह्मांडीय इकाइयों को बनाया, जैसे कि एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट हो गया, प्रकाश वर्ष हो गया, पारसेक हो गया, ठीक है। तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो प्रकाश वर्ष किसकी दूरी है? दूरी की इकाई है, याद रखना है ना, यूनिट है ये या फिर इकाई है किसकी? प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई, ठीक है। कितना होता है ये भी एग्जाम में क्वेश्चन कई बार यहां से आया है। तो nine point four five, nine point four five into ten to the power twelve है ना, nine point four five into ten to the power twelve होता है एक लाइट ईयर बराबर। देखो लाइट जो होती है बच्चों, प्रकाश जो होता है, इससे तेज दुनिया में कुछ भी नहीं है, है ना। जो प्रकाश होता है वो क्या तीन लाख, तीन लाख किलोमीटर, किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से ट्रेवल करता है, ठीक है। क्या बोला मैंने, जो लाइट होती है या फिर प्रकाश होता है ये तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से ट्रेवल करता है, ठीक है। और जो सूर्य है, है ना, जो सूर्य है या फिर सन है, इसके प्रकाश को अर्थ तक आने में लगभग आठ मिनट का समय लगता है। कितना? आठ मिनट का समय लगता है। तो इस आधार पर वैज्ञानिकों ने या फिर खगोल शास्त्री जो होते हैं उन्होंने कैलकुलेशन की और एक इकाई बनाई जिसको हम बोलते हैं प्रकाश वर्ष। तो एक लाइट ईयर बराबर nine point four five into ten to the power twelve kilometre होता है। इसमें आप तीन जीरो बढ़ा, बढ़ा देंगे, nine point four five into ten to the power fifteen, इसको यदि आप कर देंगे तो कितना हो जाएगा, इसको आप मीटर में लिख सकते हैं ना, ये किलोमीटर हो गया, ये मीटर हो गया। तो ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट क्या होती है, एक एयू, इसको ये होती है पंद्रह करोड़ किलोमीटर, है ना, one point five into ten to the power eight kilometre ये होती है, ठीक है, याद रखना। ये कैसे निकाली, तो सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है, लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर है, ठीक है। तो इस आधार पर वैज्ञानिकों ने इसको ही एक एयू बोल दिया, एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बोल दिया, तो याद रखना है। अब आपको कमेंट में बताना है कि एक पारसेक बराबर कितना होता है, एक पारसेक, ठीक है, ये भी दूरी या फिर दूरी की ही इकाई है, सबसे बड़ी इकाई है, तो इसका का कमेंट में आपको आंसर देना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। I think आपको सेशन पसंद आ रहा होगा क्योंकि मैं ज्यादा से ज्यादा कोशिश कर रहा हूं कि डिटेल आपको बताऊं और लगभग पूरा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाए आपका, और आगे कैसे एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं वो भी मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। डिटेल में आप पढ़ना चाहते हैं तो ऑलरेडी solar system का लेक्चर है, और डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, पूरा यूनिवर्स पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरे कोर्स भी परचेस कर सकते हैं, बहुत कम प्राइस में आपको वहां पर मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हेली नाम का धूमकेतु या फिर जो कॉमेट होता है इसको क्या बोलते हैं, कॉमेट, धूमकेतु को।
की अवधि कितनी होती है, मतलब ये कितने वर्ष के बाद दिखाई देता है? तो लगभग छिहत्तर वर्ष, 76 ईयर के बाद ये दिखाई देता है, ठीक है। इसका अवधि काल होता है छिहत्तर वर्ष धूमकेतु। अब धूमकेतु क्या होते हैं? धूमकेतु जो होते हैं ये आकाश में घूमते हुए दिखाई देते हैं, ये गैसों से बने हुए होते हैं, धूल के कणों से बने हुए होते हैं। जब ये सूर्य के पास से गुजरते हैं तो चूंकि इनमें गैसेस होती हैं, ठीक है, तो सूर्य से, सूर्य के पास से गुजरने के कारण क्या होता है, इनमें जो गैसेस होती हैं वो चमकने लगती हैं, है ना, और इनकी एक पूंछ दिखाई देने लगती है। तो सूर्य से दूर जाते हुए ये पूंछ दिखाई देती है, कुछ इस प्रकार के ये कॉमेट होते हैं, ठीक है। और सबसे प्रसिद्ध जो कॉमेट है वो कौन सा है? हैली कॉमेट या फिर हैली धूमकेतु, जो कि छिहत्तर वर्ष के बाद दिखाई देता है, ठीक है। 1920 में एक बार ये दिखाई दिया था, 1920 के बाद 1986 में ये दिखाई दिया था, और अगला कब दिखाई देगा आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। इसका कमेंट में आपको आंसर देना है कि अगला धूमकेतु ये कब दिखाई देगा। देखिए 1986 में जो धूमकेतु दिखाया गया वो कुछ इस प्रकार का था, ये रियल इमेज है इसकी, ठीक है। और 1910 में, सॉरी 1900 यहाँ पर मैंने 20 बोल दिया था, 1910 में दिखाई दिया था ये, ठीक है, 1910 में दिखाई दिया था। 10 में जो दिखाई दिया था वो कुछ इस प्रकार का दिखाई दिया था, ठीक है। कॉमेट्स देखिए, हैली धूमकेतु सबसे प्रसिद्ध पुच्छल तारा है, इसको पुच्छल तारा भी बोलते हैं क्योंकि इसकी पूंछ के जैसे ये होता है ना, इसमें जो गैसेस होती हैं ये सूर्य के पास से जब गुजरता है तो ये चमकने लगती है, इसलिए इसको हम पुच्छल तारा भी बोलते हैं, ठीक है। प्रसिद्ध खगोल शास्त्री एडमंड हैली के नाम पर रखा गया है, ठीक है। इसका जो नाम रखा गया है हैली धूमकेतु, ठीक है। तो ये जो एडमंड हैली थे इन्होंने ही बताया था कि अगला धूमकेतु कब दिखेगा, ये सभी उन्होंने बताया था, इसलिए इस धूमकेतु का नाम इन्हीं के नाम पर रख दिया गया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा या फिर एक उपग्रह की कक्षा में पृथ्वी के निकटतम बिंदु को क्या कहा जाता है, ठीक है। ऐसा समझ लीजिए कि चंद्रमा जब पृथ्वी के सबसे पास होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं पेरिजी या फिर उपभू, ठीक है। देखिए कोई भी जो मान लीजिए सन है, है ना, सन है, कोई भी जो आकाशीय पिंड है या फिर जो ग्रह है वो इस प्रकार से दीर्घवृत्तीय कक्षा में परिक्रमा करते हैं, है ना, कुछ इस प्रकार से। एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, जैसे मान लीजिए चंद्रमा है, ठीक है, ये क्या है, हमारी अर्थ है, ठीक है। तो जो मून है कुछ इस प्रकार से परिक्रमा करता है, ठीक है। एक बार वो पृथ्वी के पास होता है और एक बार वो पृथ्वी के दूर होता है सर्वाधिक, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं उपभू और इसको हम बोलते हैं अपभू। जब सबसे पास होता है इसको हम बोलते हैं उपभू और सबसे दूर होता है उसको हम बोलते हैं अपभू, ठीक है। पेरिजी और एपोजी इसको हम बोलते हैं। यहां पर आप इमेज में देख सकते हैं, ठीक है। जब ये पृथ्वी के पास है इसको हम पेरिजी बोलेंगे और जब दूर है तो इसको हम बोलेंगे एपोजी, ठीक है, उपभू और अपभू। देखिए थोड़ा सा डिटेल, जब पृथ्वी चंद्रमा के अत्यधिक निकट होती है तो इसकी दूरी कितनी होती है, तीन लाख छप्पन हजार किलोमीटर लगभग होती है, ठीक है। तो इस, इस समय चंद्रमा की आकर्षण शक्ति ठीक है, या फिर जो फोर्स होता है चंद्रमा का, आकर्षण बल होता है, वो सर्वाधिक होता है, ठीक है। और इस समय क्या होता है, उच्च ज्वार आते हैं, ठीक है, जो कि सामान्य ज्वार से 20% अधिक होते हैं। ज्वार क्या होते हैं, ज्वार भाटा को संक्षिप्त में आपको समझाता हूं। जो समुद्र होता है, ठीक है, समुद्र मान लीजिए समुद्र का जल अपने तल से यहां पर बह रहा है, ठीक है, इस सरफेस में बह रहा है, और वो तल यदि इतना हो गया है ना, तो इसको हम क्या बोलेंगे, ज्वार, है ना। समुद्र का तल, तल का अपने औसत तल से ऊपर उठ जाना, उसको हम ज्वार बोलते हैं, और उसको अपने औसत तल से नीचे गिर जाना, इसको हम बोलते हैं भाटा, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं चंद्रमा और सूर्य की आकर्षण शक्तियों के कारण ही आता है, इनकी जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है इसको ही हम बोलते हैं आकर्षण शक्ति, ठीक है। तो जब ये उपभू की स्थिति होती है, पेरिजी की स्थिति होती है, तो इस दिन क्या आता है, उच्च ज्वार आता है। और अपभू क्या होता है, एपोजी क्या होता है, इस समय चंद्रमा मून से, सॉरी चंद्रमा जो होता है अर्थ से काफी दूर होता है, तो 4,07,000 किलोमीटर लगभग ये दूर होता है, ठीक है। इस यहाँ पर चंद्रमा की आकर्षक, आकर्षण शक्ति जो होती है वो कम हो जाती है, और यहाँ पर क्या आता है, यहाँ पर लघु ज्वार आते हैं, ठीक है। यहाँ पर उच्च ज्वार आएंगे, यहाँ पर लघु ज्वार आएंगे, तो ये भी आपको याद रखना है, यहाँ से कई बार क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अभी हमने उपसौर देखा, सॉरी उपभू अपभू देखा, अब है उपसौर और अपसौर, ठीक है। अपसौर क्या होता है, एपिहीलियन इसको हम बोलते हैं। अपसौर की घटना के दौरान पृथ्वी और सूर्य के बीच की अनुमानित दूरी रहती है, कितनी रहती है, तो लगभग 152, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा इसका, 152 मिलियन किलोमीटर के आसपास इसकी दूरी रहती है, आपको याद रखना है, ठीक है। कब कब, अपसौर या फिर एपीहीलियन के टाइम पे, ठीक है। ये देखिए, ये सर्वाधिक दूरी होती है पृथ्वी की सूर्य से सर्वाधिक दूरी होती है, इसको ही हम बोलते हैं अपसौर। और 4 जुलाई के दिन जो पृथ्वी होती है सूर्य से सर्वाधिक दूरी पर होती है, ठीक है। इसके अलावा अब उपसौर की यदि मैं बात करूं, ठीक है, तो यहां पर 147 मिलियन के आसपास ये दूरी होती है, इसको हम क्या बोलते हैं, पेरीहीलियन बोलते हैं। 3 जनवरी के दिन ये वाली घटना होती है, ठीक है। तो उपभू अपभू उपसौर अपसौर ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं बच्चों, अगला क्वेश्चन भी काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है गोल्डीलॉक जोन, गोल्डीलॉक जोन शब्द निम्नलिखित में से किसके संदर्भ में आकार अक्सर समाचारों में देखा जाता है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है और आ सकता है क्वेश्चन, ठीक है। ये क्वेश्चन आया नहीं है लेकिन मैंने रखा है इस क्वेश्चन को, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि एसएससी में भी जो क्वेश्चंस हुए हैं, अच्छा क्वेश्चन, मतलब जो क्वेश्चंस का लेवल है वो काफी अच्छा है, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना भी काफी ज्यादा है, ठीक है। इसका आंसर हम देख लेते हैं, तो क्या आंसर हो जाएगा, गोल्डीलॉक जोन। सौरमंडल में ऐसी जगह जहां पर जीवन संभव है, वास योग्य है, तो ये आंसर ही बिल्कुल इसका सही है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। गोल्डीलॉक जोन बच्चों क्या होता है, हमारे solar system में या फिर ब्रह्मांड में, यूनिवर्स में कहीं भी एक ऐसा स्थान जहां पर जीवन की संभावना होती है, जो योग्य जीवन की उत्पत्ति करता है, जहां पर जीवन संभव है, उसको हम बोलते हैं गोल्डीलॉक जोन। इसको ऐसा समझिए, यदि आप पृथ्वी को मैं यहां पर मार्क करूं, है ना, ये हमारी अर्थ है, पृथ्वी है, तो ये सूर्य के ना तो बहुत पास है और ना सूर्य से बहुत दूर है, ठीक है। क्योंकि यदि ये सूर्य के बहुत पास होती तो तापमान, टेम्परेचर इतना ज्यादा होता कि यहाँ पर जीवन की उत्पत्ति नहीं हो पाती, जो, जो भी यदि पानी रहता भी तो भाप बन करके उड़ जाता। और सूर्य से यदि हम बहुत दूर होते यहाँ पर नेपच्यून और यूरेनस की जगह, तो यहाँ पर इतनी ठंड होती कि बर्फ ही बर्फ होता, तो यहाँ पर भी जीवन की उत्पत्ति नहीं होती, है ना। तो हमारी पृथ्वी एक ऐसी जगह पर स्थित है जहां पर जीवन की संभावनाएं बनती हैं, इसको ही हम बोलते हैं गोल्डीलॉक जोन। क्या बोलते हैं? गोल्डीलॉक जोन, इसको ही हम बोलते हैं। आपको याद रखना है, आगे एसएससी में या फिर किसी भी एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। देखिए ये जो सेशन है बच्चों सिर्फ एसएससी के लिए नहीं है ना, एसएससी में जरूर क्वेश्चन ज्यादा आ रहे हैं इस टॉपिक से, लेकिन हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, तो किसी भी एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर जो मैंने क्वेश्चन रखे हैं काफी अच्छे क्वेश्चन है, क्वेश्चन का लेवल भी अच्छा है, तो किसी भी एग्जाम के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल है, ठीक है। तो गोल्डीलॉक जोन समझ गए, जहां पर जीवन की संभावना होती है उसको हम गोल्डीलॉक जोन बोलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है आई सी वन वन जीरो वन एक है, क्या है भैया ये आई सी है ना, तो यहाँ पर तो ये लगा हुआ है आंसर का आंसर हो जाएगा आकाशगंगा या फिर गैलेक्सी, ठीक है। ये जो है आई सी वन वन जीरो वन ये एक प्रकार की आकाशगंगा है, गैलेक्सी है। अब इससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आकाशगंगा आखिर क्या होता है, है ना, गैलेक्सी क्या होता है, तो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले हम चलते हैं ब्रह्मांड में, है ना, ब्रह्मांड क्या होता है इसको समझ लो पहले, है ना। इसके यदि मैं डेफिनेशन बताऊं तो एक छोटे से कण से लेकर विशालकाय आकाश गंगाओं के सम्मिलित स्वरूप को हम बोलते हैं ब्रह्मांड, है ना, या फिर ऐसा बोल लीजिए सूक्ष्मतम अणुओं से लेकर के विशालकाय आकाश गंगाओं के सम्मिलित स्वरूप को हम ब्रह्मांड बोलते हैं, ठीक है। अब इसका मतलब क्या हुआ, मान लीजिए ये पेन है, हम इंसान हैं, जीव जंतु हैं, वनस्पति है, हमारी पूरी अर्थ है, ठीक है। हमारी अर्थ के अलावा ये आठ ग्रह हैं, ठीक है। इन ग्रहों के अलावा बहुत सारे उपग्रह हैं, सूर्य है, बहुत सारे तारे हैं, ठीक है, अरबों आकाश गंगाएं हैं। तो ये सभी किसके अंतर्गत आता है, ब्रह्मांड के अंतर्गत ही आता है। तो इन सूक्ष्मतम अणुओं से लेकर के विशालकाय आकाश गंगाओं का जो ये समूह है इसको ही हम क्या बोलते हैं, ब्रह्मांड बोलते हैं, ठीक है। तो ब्रह्मांड के अंतर्गत अरबों आकाश गंगाएं आ जाती हैं, ठीक है, अरबों आकाश गंगाएं आ जाती हैं, ठीक है। इन अरबों आकाश गंगाओं में से यदि हम एक आकाश गंगा या फिर गैलेक्सी को निकाल लेंगे तो उसमें अरबों तारे आ जाते हैं, ठीक है, अरबों तारे आ जाते हैं या फिर असंख्य तारे आ जाते हैं, ठीक है। तो ये होते हैं गैलेक्सीज, ठीक है। तो तारों के समूह को हम क्या बोलते हैं, गैलेक्सी बोलते हैं या फिर आकाशगंगा बोलते हैं, ठीक है। तो आई सी वन वन जीरो वन जो है ये क्या है, एक प्रकार की गैलेक्सी है। और जो हमारी गैलेक्सी है, हमारी गैलेक्सी का नाम क्या है, मिल्की वे गैलेक्सी, मिल्की वे गैलेक्सी। हमारी गैलेक्सी का नाम है मिल्की वे गैलेक्सी या फिर इसको हम बोलते हैं दुग्ध मेखला, दुग्ध मेखला, ठीक है। और हमारी गैलेक्सी से जो आई सी वन वन जीरो गैलेक्सी ये काफी बड़ी है और अंडाकार एक गैलेक्सी है, ठीक है। हमारी गैलेक्सी का नाम दुग्ध मेखला और हमारे सबसे पास स्थित जो गैलेक्सी है इसका नाम क्या है, तो एंड्रोमेडा इसका नाम है। ये बात भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। खाली स्थान को अब पृथ्वी के सौरमंडल के भीतर एक ग्रह के रूप में नहीं माना जाता है, ठीक है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, प्लूटो, है ना। प्लूटो जो है 2006 से पहले इसको ग्रहों की श्रेणी में रखा हुआ था, है ना। 2006 से पहले कितने ग्रह थे हमारे solar system में, 9 ग्रह होते थे, लेकिन 2006 के बाद से 8 ग्रह हमारे solar system में हैं। एसएससी सीएचएसएल 2020 में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, आपको याद रखना है, ठीक है। थोड़ा सा हम इसके पीछे की कहानी समझते हैं, ठीक है। देखिए ये प्लूटो ग्रह है, नेपच्यून के बाद आपको देखने को मिलेगा, जिसको वर्तमान में हम क्या बोलते हैं, बौना ग्रह या फिर ड्वार्फ प्लेनेट इसको हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बौना ग्रह या फिर ड्वार्फ प्लेनेट इसको हम बोलते हैं। लेकिन 2006 से पहले यदि आप जाएंगे तो ये ग्रहों की सूची में था, और कितने ग्रह थे टोटल हमारे solar system में, 9, और वर्तमान में कितने हैं, 8। तो आखिर ऐसा क्या था कि 2006 में इसको ग्रहों की श्रेणी से बाहर कर दिया गया, ठीक है। तो 2006 में एक बैठक हुई थी आईएयू की, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की, ठीक है, इसकी बैठक हुई थी। इस बैठक में क्या डिसाइड किया गया, ग्रहों की कुछ डेफिनेशन डिसाइड की गई कि आखिर किस आकाशीय पिंड को, किस सेलेस्टियल बॉडी को हम ग्रह कहेंगे, ठीक है। तो क्योंकि हमारे आकाश में तो बहुत सारे आकाशीय पिंड हैं, ठीक है, तो आखिर किसको ग्रह कहना सही होगा, तो कुछ डेफिनेशन डिसाइड की गई और उस डेफिनेशन में जो प्लूटो ग्रह था ये फिट नहीं होता था, इस कारण से इसको ग्रहों की सूची से बाहर कर दिया, ठीक है। पहले हम डेफिनेशन देख लेते हैं। देखिए किसको हम ग्रह बोलेंगे, तो ग्रह की जो एक डेफिनेशन है, यहां से भी कई बार क्वेश्चन आए हैं, तो कौन-कौन सी वो परिभाषाएं डिसाइड की गई थी। तो सबसे पहली बात तो सूर्य की परिक्रमा करना चाहिए, ठीक है, उस आकाशीय पिंड को हम ग्रह बोलेंगे जो सूर्य की परिक्रमा करता हो, ठीक है। तो सूर्य की परिक्रमा तो बहुत सारे ग्रह बोलते हैं। दूसरी बात, उसका एक निश्चित आकार होना चाहिए, ठीक है, जैसे कि गोल, ठीक है। अब जैसा कि अभी मैंने बताया था एक क्षुद्र ग्रह पेटी होती है, है ना, आ, मंगल और बृहस्पति के बीच में, तो इसकी क्या विशेषता होती है, ये अनियमित आकार के होते हैं। कोई पिंड छोटा है, कोई इस प्रकार से बड़ा है, किसी का आकार ऐसा है, किसी का अलग है, है ना। तो अलग-अलग अनियमित आकार के होते हैं, तो इनको हम ग्रह नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो एक निश्चित आकार होना चाहिए उस पिंड का, निश्चित द्रव्यमान होना चाहिए, एक निश्चित मास होना चाहिए उसका, ठीक है, निश्चित कक्षा होना चाहिए, निश्चित ऑर्बिट होना चाहिए, फिक्स्ड ऑर्बिट होना चाहिए। ऑर्बिट का मतलब क्या होता है, इसको थोड़ा समझिए। देखिए जैसे ये ग्रह है, है ना, ये सन है मान लीजिए, और ये कोई ग्रह है, ठीक है। तो जो ग्रह होते हैं वो इस प्रकार से दीर्घवृत्तीय कक्षा में सूर्य की परिक्रमा करते हैं, ठीक है। तो अब ऐसा नहीं हो कि मान लीजिए ये कोई ए ग्रह है, ये सूर्य की परिक्रमा कर रहा है, और ये बी ग्रह है, ठीक है, ये भी सूर्य की परिक्रमा कर रहा है। अब ये मान लीजिए सी ग्रह है, ठीक है, ये सी प्लेनेट है, और इसने बी ग्रह की क्या कर दी, कक्षा को या फिर ऑर्बिट को काट दिया, है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई ग्रह किसी अन्य ग्रह की कक्षा को काटे, तो उस ग्रह का अपना खुद का एक पथ होना चाहिए, खुद की एक कक्षा होना चाहिए, ठीक है। और प्लूटो को जो ग्रहों की श्रेणी से बाहर किया गया था उसका रीजन यही था कि यह नेपच्यून की कक्षा को काटता था, ठीक है। यहां पर देखिए मैप मैंने यहां पर मेंशन किया है।
यहां पर देखिए ये नेपच्यून है, है ना, ये नेपच्यून की कक्षा है, ये मैं आपको ब्लू से बता रहा हूं, ये क्या है, नेपच्यून की कक्षा है, ठीक है। अब कायदे से प्लूटो को कैसे चलना चाहिए, प्लूटो कहाँ है, ठीक है, प्लूटो भी यहां पर ही होगा, ये प्लूटो है, ठीक है, ये प्लूटो की कक्षा है, यहां पर मैं दूसरे कलर से बना रहा हूं, हाँ, ये, ये प्लूटो की कक्षा है, ये प्लूटो की कक्षा है, ठीक है। अब ये क्या कर रहा है, ये नेपच्यून की कक्षा को काट रहा है। कायदा से, कायदे से इसको कैसे चलना था, ऐसे चलना था। कायदे से यदि ये ऐसे चलता तो इसको हम ग्रह बोलते, लेकिन ये नेपच्यून की कक्षा को काट रहा था, इसलिए इसको हमने ग्रहों की श्रेणी से बाहर कर दिया गया, ठीक है। तो इस कारण से इसको ग्रहों की श्रेणी से बाहर किया गया था। और पर, पर्याप्त गुरुत्वाकर्षण भी होना चाहिए उस पिंड में, इसलिए उसको हम ग्रह बोलेंगे, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखना है। कई बार पीसीएस जैसे एग्जाम में मेंस में भी लिखने को आया है कि ग्रहों की परिभाषा क्या होती है, फिर किस आकाशीय पिंड को बोलेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस ग्रह को विशाल गैस के रूप में जाना जाता है? ठीक है, विशाल गैस के रूप में अभी मैंने बताया था गैसीय दानव, गैसीय दानव है ना, गैसीय जायंट किसको हम बोलते हैं, तो शनि और बृहस्पति को हम बोलते हैं, ठीक है। तो ये तीन तो होंगे ही नहीं, है ना, यह तो कठोर क्रस्ट से बने हुए हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा बृहस्पति। इनको हम गैसीय दानव बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर गैसेस सर्वाधिक पाई जाती हैं। अभी स्टार्टिंग में मैंने आपको सारी चीजें एक्सप्लेन की थी, ठीक है। और गैसीय दानव की बात की जाए तो जुपिटर हो गया, शनि हो गया, नेपच्यून हो गया और यूरेनस हो गया, इनको हम बोलते हैं गैसीय दानव या फिर गैसेस जायंट, ठीक है। इसके अलावा और थोड़ा सा हम डीप में जाएंगे तो इन दोनों को हम गैसेस जायंट बोलते हैं और इनको हम आइस जायंट बोलते हैं, क्योंकि ये काफी ठंडे ग्रह हैं, यहाँ पर ठंडी गैसें पाई जाती हैं और बर्फ के से बने हुए हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। रात्रि में आकाश में चमकने वाले आकाशीय पिंडों को किस नाम से जानते हैं, है ना, ध्यान से पढ़ना, रात में आकाश में चमकने वाले पिंडों को हम किस नाम से जानते हैं। अब यहाँ पर बहुत सारे बच्चे यदि मान लीजिए तारामंडल को यहाँ पर आप लगा सकते हैं ना, या फिर स्टार, यदि मान लीजिए तारा ऑप्शन में होता है, यहाँ पर मान लीजिए एक ऑप्शन में स्टार्टिंग में लिख दूं तारा, तो यहाँ पर बहुत सारे बच्चे तारे को भी टिक कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर होगा खगोलीय पिंड, सेलेस्टियल जो बॉडीज होती हैं ये आकाश में चमकती हैं या फिर आकाश में चमकती हैं। अब इसको थोड़ा सा डिटेल में समझिए, ठीक है। यदि वास्तव में देखा जाए तो जो हम आकाश में देखते हैं, ठीक है, वो तारों को ही, ज्यादातर तारों को ही चमकते हुए देखते हैं, ठीक है। और हमारे यूनिवर्स में तारे ही ऐसे होते हैं, है ना, जिनका स्वयं का प्रकाश होता है, जिनका स्वयं का प्रकाश होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, तारों में क्या होता है, जैसे कि सूर्य भी एक तारा है, वो खुद की ऊर्जा बनाता है, खुद की ऊष्मा बनाता है, खुद का प्रकाश बनाता है। यहां पर क्या होता है, किसी भी तारे में जो हाइड्रोजन के दो नाभिक होते हैं ये हीलियम में चेंज होते हैं और इस प्रकार से किसी भी तारे को या फिर सूर्य को एनर्जी मिलती है। इसको हम बोलते हैं नाभिकीय संलयन। क्या बोलते हैं इसको हम? नाभिकीय संलयन या फिर न्यूक्लियर फ्यूजन इसको हम बोलते हैं, याद रखना है, ठीक है। तो इस प्रकार से किसी भी तारे को एनर्जी मिलती है और तारा चमकता है।
अब जो और आकाशीय पिंड है जैसे कि चंद्रमा हो गया है ना, या फिर कोई अन्य ग्रह हो गए, ठीक है, इनको भी आपने आकाश में चमकते हुए देखा होगा, ठीक है। लेकिन आपको एक बात याद रखना है कि ये जो ग्रह चमकते हैं या फिर चंद्रमा को आप रात में चमकते हुए देखते हैं, मून को रात्रि में चमकते हुए देखते हैं, तो ये सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। या फिर कोई यदि शुक्र मान लीजिए चमकता हुआ दिखाई दे रहा है तो ऐसा नहीं शुक्र का खुद का प्रकाश है, वो सूर्य के रिफ्लेक्शन से चमकता है, सूर्य की रोशनी उस पर पड़ती है फिर वो हमें चमकता हुआ दिखाई देता है, ठीक है, तो याद रखना है। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछ रहा था, रात में आकाश में कौन कौन से पिंड चमकते हैं, तो जो आकाशीय पिंड है या फिर खगोलीय पिंड है यही चमकते हैं, है ना। अब उसका रीजन भले ही वो है कि वो तारे के प्रकाश से प्रकाशित हो रहे हैं, लेकिन यहां पर बात हो रही है शाइनिंग की या फिर चमक की। तो ग्रह भी चमकते हुए दिखाई दे सकते हैं, उपग्रह भी चमकते हुए दिखाई दे सकते हैं, जो टूटते हुए तारे होते हैं, है ना, जो कि उल्का पिंड होते हैं, वो भी चमकते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो जो खगोलीय पिंड होते हैं ये हमें चमकते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन वास्तव में बात की जाए स्वयं के प्रकाश की, तो सिर्फ तारों के पास ही स्वयं का प्रकाश होता है, याद रखना महत्वपूर्ण पॉइंट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, लूसीफर ग्रह एक अन्य ग्रह का नाम है, जो लूसीफर है ये किसका नाम है, ठीक है, लूसीफर, तो इसका आंसर हो जाएगा शुक्र, ठीक है। शुक्र, शुक्र का ग्रह, शुक्र ग्रह का अन्य नाम लूसीफर भी है, ये बात आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण है, यहाँ से कई बार क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो लूसीफर जो है एक लैटिन भाषा का एक शब्द है, आपको याद रखना है, ठीक है। और इसका मतलब क्या होता है, प्रकाश लाने वाला, इसका मतलब होता है प्रकाश लाने वाला, ठीक है। कैसा शब्द है, लैटिन भाषा का ये एक शब्द है और इसका अर्थ है प्रकाश लाने वाला। अब यदि मैं शुक्र ग्रह की बात करूं, है ना, तो यहां से और क्वेश्चन एग्जाम में क्या बनता है कि ये पहली बात तो यदि मैं solar system की ओर चलूं, है ना, यहां पर यदि मैं बनाऊं, ये सन है मान लीजिए, है ना, ये सन है, इसके सबसे पास कौन सा है, मरकरी या फिर बुध, बुध ग्रह है, और सेकेंड नंबर का ग्रह कौन सा है, शुक्र है, ठीक है। लेकिन एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है कि हमारे solar system में सबसे गर्म ग्रह कौन सा है, तो सबसे गर्म ग्रह कौन सा है, शुक्र है। अब आपके मन में डाउट आएगा कि सर सबसे गर्म तो बुध को होना चाहिए, तो शुक्र क्यों सबसे गर्म है, क्योंकि यहाँ पर CO2 gas की अधिकता है, है ना। यहाँ पर CO2 gas या फिर कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस होती है, जिसको हम ग्रीन हाउस गैस भी बोलते हैं, ठीक है, तो इसकी विशेषता क्या होती है, इसको हम ग्रीन हाउस गैस क्यों बोलते हैं, ये पृथ्वी के एनवायरनमेंट को गर्म कर देती है काफी ज्यादा, है ना। तो इससे शुक्र ग्रह काफी ज्यादा गर्म हो जाता है ड्यू टू CO2 gas, ठीक है। तो इस कारण से CO2 की अधिकता के कारण हमारे solar system में सबसे गर्म कोई ग्रह है तो वो है शुक्र, ना कि बुध, ठीक है। यदि तापांतर की बात आए, है ना, तापांतर की बात आए कि ताप में अंतर सर्वाधिक कहां पर है, तो वो बुध ग्रह में है। लेकिन सर्वाधिक टेम्परेचर की बात की जाए तो शुक्र का टेम्परेचर सबसे ज्यादा है CO2 gas के कारण, ये बात भी आपको याद रखना है। इसी कारण से इसको आप शाम को चमकते हुए देख सकते हैं आकाश में, इसको सुंदरता की देवी भी कहा जाता है, है ना, पृथ्वी का भागनी ग्रह भी कहा जाता है। तो ये सारे पॉइंट भी आपको याद रखने हैं।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सौरमंडल के ग्रहों, सौरमंडल के ग्रहों के क्रम में मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच में कौन से आकाशीय पिंड हैं? तो ये भी मैंने आपको एक्सप्लेन करा दिया था। क्षुद्र ग्रह पेटी या फिर एस्टेरॉयड बेल्ट मंगल और बृहस्पति के बीच में स्थित है। यहां पर आप देख रहे हैं, ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही एक्सप्लेन कर दिया गया था। असंख्य या फिर लाखों की संख्या में छोटे बड़े अनियमित आकार के यहाँ पर पिंड आपको सूर्य की परिक्रमा करते हुए दिखाई देते हैं मंगल और बृहस्पति के बीच में। तो यहां से भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, 2020 में ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। इनको हम क्या बोलते हैं? क्षुद्र ग्रह बोलते हैं, है ना, क्षुद्र ग्रह। अब इनके बारे में और चीजें मैं आपको बता देता हूं। अपने बच्चों आकाश में टूटता हुआ तारा देखा होगा, है ना, आकाश में तेज गति से रोशनी को जाते हुए देखा होगा। इसको आप क्या बोलते हैं? इसको आपने बचपन में बोला होगा टूटता तारा, या फिर अभी भी बहुत सारे लोग क्या बोलते हैं, टूटता तारा। और इसको देखते ही आप क्या करते हैं, विश मांगने लगते हैं कि भगवान भगवान ये हो जाए वो हो जाए, है ना, एग्जाम निकलवा दो एसएससी का, ये करवा दो वो करवा दो, है ना। ये हमारे इंडिया में कल्चर है, है ना, विश मांगते। तो एक बात आपको याद रखना, जो वो आप चमकती हुई रोशनी आसमान में देखते हैं जिसको आप टूटता हुआ तारा बोलते हैं, तो ना तो वो तारा है, है ना, और ना ही वो टूट रहा है, है ना, ना ही वो तारा है ना ही टूट रहा है। तो आखिर क्या चीज है वो? यही आकाशीय पिंड है, ये क्षुद्र ग्रह ही है वो जो आकाश में चमक रहे हैं। कैसे चमक रहे हैं? अब देखिए क्या होता है, हमारा जो solar system है बच्चों, यहां पर सर्वाधिक गुरुत्वाकर्षण बल किसका है? सूर्य का, है ना। 99.8% जो मास है हमारे solar system में या फिर द्रव्यमान है, ये किसका है? सूर्य का है, है सूर्य का, ठीक है। अब क्या होता है, इसका गुरुत्वाकर्षण बल सबसे ज्यादा है, तो जितने भी आकाशीय पिंड हैं इनको ये आकर्षित करता है सूर्य। तो इसी क्रम में जो ये आकाशीय पिंड हैं छोटे आकार के या फिर अन्य आकाशीय पिंड हैं जिनको हम क्षुद्र ग्रह बोल रहे हैं, तो ये सूर्य के गुरुत्वाकर्षण बल से सूर्य की ओर जाने लगते हैं या फिर किसी ग्रह के गुरुत्वाकर्षण बल से उसकी ओर जाने लगते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए, है ना, देखिए यहां से एक क्षुद्र ग्रह आया, ठीक है, यहां जा रहा था, सूर्य की ओर जा रहा था। अब यहां से जो पृथ्वी पड़ी उसको बीच में पृथ्वी मिल गई, तो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वो जो क्षुद्र ग्रह है वो पृथ्वी के वायुमंडल में आ गया, ठीक है। पृथ्वी के वायुमंडल में जैसे ही आया, ठीक है, तो क्या हुआ, पृथ्वी है हमारी, ये अर्थ है, ठीक है, ये हमारा ये मान लीजिए वायुमंडल है, है ना। वायुमंडल में बहुत सारी लेयर है, क्षोभ मंडल हो गया, समताप मंडल हो गया, मध्य मंडल। तो जो तीसरी लेयर होती है जिसको हम बोलते हैं मध्य मंडल, है ना, तो तीसरी लेयर होती है जिसको हम मध्य मंडल बोलते हैं। यहां पर जैसे ही ये उल्का पिंड आता है तो वायुमंडलीय घर्षण के कारण या फिर गैसों के फ्रैक्शन के कारण इसमें आग लग जाती है, इसमें आग लगती है और ये चमकने लगता है, ठीक है, ये चमकने लगता है और ऊपर ही हमारे वायुमंडल में ही जल करके समाप्त हो जाता है, ठीक है। तो वो जलता हुआ जो आकाशीय पिंड है इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं उल्काश्म, इनको हम बोलते हैं उल्काश्म, ठीक है। इसको ही हम टूटता हुआ तारा समझ लेते हैं और विष मांगते हैं, है ना। तो ऐसा नहीं करना है हमें, ठीक है, किसी भी अंधविश्वास में नहीं पड़ना है, कोई विशेष पूरी नहीं होती है, वो उल्का पिंड है या फिर क्षुद्र ग्रह हैं जो कि गुरुत्वाकर्षण बल के कारण हमारे एटमॉस्फेयर में आ गए हैं और जलने लगे हैं, ठीक है।
अब यही पिंड यदि साइज में बड़े होते हैं तो पृथ्वी से भी टकरा जाते हैं, जो आज से करोड़ों वर्ष पहले डायनासोर समाप्त हुए थे तो इसी प्रकार के एक बड़े उल्का पिंड के कारण हुए थे, और अक्सर समय समय पर ये गिरते रहते हैं, ठीक है। यदि आकार में छोटा होता है तो ऊपर ही जल जाता है और बड़ा होता है तो वो पृथ्वी पर गिरता है, और उसको हम क्या बोलते हैं, उल्का पिंड, उल्का पिंड, ठीक है। अब महाराष्ट्र के बुल्ढाना जिले में एक झील भी आपने देखी होगी, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं लोनार झील, लोनार झील, ठीक है। तो जो ये लोनार झील है इसी प्रकार के एक उल्का पिंड के पृथ्वी पर टकराने के पश्चात बनी है। इस पर एक सेपरेट लेक्चर भी है GEOGRAPHY BY SAHU SIR वाली प्लेलिस्ट में जाकर के आप देख सकते हैं, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। पृथ्वी अपनी धुरी पर एक घंटे में कितने डिग्री घूमती है? तो ये अक्षांश देशांतर का भी क्वेश्चन हो गया है ना, अक्षांश देशांतर रेखाएं जो होती हैं, ठीक है, इसका भी क्वेश्चन ये हो गया, और solar system का भी क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो पृथ्वी रोटेशन जो करती है, है ना, अपने अक्ष पर या फिर घूर्णन करती है, तो एक घंटे में कितना घूम जाती है, ठीक है, कितना घूमती है, तो लगभग पंद्रह डिग्री ये घूम जाती है, ठीक है। एक घंटे में पंद्रह डिग्री, तो चौबीस घंटे में कितना, तीन सौ साठ है ना, तीन सौ साठ, चौबीस घंटे में पृथ्वी एक घूर्णन पूरा कर लेती है, जिससे क्या होता है, दिन रात। चलिए यहां पर हम थोड़ा सा और डिटेल में चलते हैं। देखिए एक तो होता है घूर्णन, क्या होता है घूर्णन, इसको हम बोलते हैं रोटेशन। क्या बोलते हैं इसको हम, रोटेशन। मतलब ये पृथ्वी है और अपने अक्ष में घूम रही है, मतलब ये पेन है और ये इस प्रकार से घूम रहा है, ठीक है, इसको हम बोलेंगे रोटेशन, ठीक है, क्या बोलेंगे, रोटेशन या फिर घूर्णन। इससे क्या होता है, इससे दिन रात होता है, इससे दिन रात होता है, ठीक है, इससे दिन रात होता है। चौबीस घंटे में पृथ्वी एक चक्कर घूम लेती है, इससे दिन और रात होता है, ठीक है, घूर्णन रोटेशन बोलते हैं। फिर एक होता है रिवॉल्यूशन, है ना, या फिर बोलते हैं इसको हम परिक्रमण, परिक्रमण या फिर इसको हम बोलते हैं रिवॉल्यूशन, रिवॉल्यूशन, ठीक है। ये मान लीजिए क्या है, सूर्य है, ठीक है, और पृथ्वी इसके इस प्रकार से चक्कर लगाती है, लगभग तीन सौ पैंसठ दिन में एक चक्कर लगा लेती है, ठीक है। इससे क्या होता है, इससे एक साल कंप्लीट होता है, एक वर्ष कंप्लीट होता है, ठीक है, एक साल यहां पर कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, वार्षिक गति, इसको हम बोलते हैं वार्षिक गति, और इसको हम क्या बोलते हैं, दैनिक गति, ठीक है। तो याद रखना है, पृथ्वी के घूर्णन से दिन और रात होते हैं, जबकि पृथ्वी के परिक्रमण से क्या होता है, पृथ्वी के परिक्रमण से एक साल, है ना। परिक्रमण मतलब ये सूर्य है और ये पृथ्वी है, तो इस प्रकार से इसके चक्कर लगा रही है, इसको हम बोलेंगे वार्षिक गति, परिक्रमण, और ये स्वयं जो घूम रहा है इस प्रकार से, इसको हम बोलेंगे दैनिक गति या फिर घूर्णन, ठीक है। तो ये बात भी आपको याद रखना है। तो पृथ्वी अपना एक चक्कर तीन सौ साठ डिग्री घूमने में लगभग चौबीस घंटे का समय लगाती है, इस प्रकार से <clears throat> लगभग पंद्रह डिग्री घूम जाती है, ठीक है। पृथ्वी अपनी धुरी पर एक घंटे में पंद्रह डिग्री घूम जाती है, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। एक तारे के जीवन काल में नेबुला चरण किसे संदर्भित करता है? What is nebula? Nebula, ठीक है। तो नेबुला क्या होता है? नेबुला में धूल, हाइड्रोजन जो गैस होती है, ठीक है, तो एक धूल और गैस का एक प्रकार से ये समूह होता है, ठीक है। नेबुला जिसको हम बोलते हैं, निहारिका हिंदी में बोलते हैं, क्या बोलते हैं, निहारिका। और यहां पर भी, यहां पर ही क्या होता है, तारे का जन्म होता है या फिर स्टार की वर्थ होती है, ठीक है। कोई भी तारा कैसे जन्म लेता है, प्रारंभिक चरण जो तारे के जन्म का होता है वो निहारिका में ही होता है या फिर नेबुला ही होता है। यहाँ पर धूल और हाइड्रोजन गैस पाई जाती है, ठीक है। तो धूल और हाइड्रोजन गैस का एक बादल होता है, यहाँ पर ही इन क्रियाओं से स्टार का जन्म होता है। इस प्रकार से देखिए ये नेबुला है और उसके बाद ही ये दूसरे तारे बनते हैं, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सूर्य ग्रहण या फिर सौर ग्रहण को हम बोलते हैं सोलर इक्लिप्स, तब बनता है कब, है ना। सूर्य ग्रहण, सूर्य को ग्रहण लग जाता है तो सूर्य और चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी के बीच में जब चंद्रमा आ जाता है, ठीक है, तो चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाता है, ठीक है। इसका डी आंसर हो जाएगा। ये सन है, ठीक है, यहां पर अर्थ है, अर्थ की परिक्रमा कौन करता है, चंद्रमा, क्योंकि ये उपग्रह है। तो कभी सन और अर्थ के बीच में यदि ये अर्थ है, ये मून है, इसके बीच में आ जाता है, तो जो सूर्य का प्रकाश है वो पृथ्वी तक नहीं पड़ पाता या फिर आंशिक रूप से पड़ता है, इसको ही हम क्या बोलते हैं, सूर्य ग्रहण बोलते हैं। मतलब सूर्य को ग्रहण लग गया, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक नहीं आ पा रहा, क्यों? क्योंकि चंद्रमा बीच में आ गया, चंद्रमा ने सूर्य को ढक लिया, इसको हम बोलते हैं सूर्य ग्रहण, ठीक है। चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाता है, इस प्रकार से देखिए सन है, ठीक है, ये हमारी पृथ्वी है और यहाँ पर चंद्रमा आ गया, तो जो सूर्य का प्रकाश था ये पृथ्वी तक नहीं आ पा रहा, इसको ही हम बोलते हैं सोलर इक्लिप्स। और एक और होता है लूनर या फिर चंद्र ग्रहण, जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है तो उसको हम ये बोलते हैं चंद्र ग्रहण, ठीक है। बचपन से आप पढ़ते हुए आ रहे होंगे, सिंपल सी चीजें हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कितना अच्छा है, बेबी बीट्स को किस दौरान देखा जा सकता है, है ना। तो पूर्ण सूर्य ग्रहण के समय बेबी बीट्स को देखा जा सकता है, ये आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है, ठीक है। पूर्ण सूर्य ग्रहण या फिर टोटल सोलर इक्लिप्स के टाइम पर बेबी बीट्स को देखा जा सकता है, काफी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, आपको पता नहीं होगा ये चीज। देखिए यहां पर देखिए, जब पूर्ण सूर्य ग्रहण, अभी मैंने आपको बता दिया सूर्य ग्रहण क्या होता है, ठीक है, जब चंद्रमा ढक लेता है सूर्य को, ठीक है, तो कुछ रोशनी आपको यहां से छनती हुई दिखाई दे रही होगी, ये ना, ये ओरिजिनल इमेज है। यहाँ पर देखिए चंद्रमा ने सूर्य को ढक लिया है और यहाँ पर कुछ आपको छल्ले दिखाई दे रहे हैं प्रकाश के, इसको ही हम क्या बोलते हैं, बेबी बीट्स बोलते हैं। 21 अगस्त 2017 की ये घटना है, ओरिजिनल इमेज है, आपको याद रखना है। पूर्ण सूर्य ग्रहण में 4 सेकंड पहले <clears throat> baby के, बेबी बीट्स के मोतियों की ये तस्वीर है, ठीक है, इस प्रकार से ये दिखाई देता है, ठीक है, बेबी बीट्स आपको याद रखना है। देखिए होता क्या है, बेलीज बीट्स अंग्रेज एक खगोल शास्त्री थे, ठीक है, तो फ्रांसिस बेवी के नाम पर ही इसको रखा गया है। इन्होंने सबसे पहले 1800 में देखा था इसे। यह सूर्य की उस रोशनी को का घेरा होता है जो चंद्रमा की घाटियों से छन करके आता है। इस समय सूरज एकदम नहीं दिखाई देता क्योंकि चंद्रमा इसके बराबर आ जाता है, ठीक है, तो याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण है, ऐसे क्वेश्चन बच्चों से अक्सर नहीं बनते हैं, तो याद रख लेना। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार पृथ्वी के पृथ्वी पर उसके भार का कितना होगा, ठीक है। क्योंकि चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना है, वन बाई सिक्स है, ठीक है। तो यदि पृथ्वी पर किसी का भार साठ के जी है तो चंद्रमा पर कितना होगा, छह के, है ना, इसको यदि आप छह से कर देंगे तो दस के जी होगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन बाई सिक्स, ठीक है, वन बाई सिक्स फिजिक्स में आपने इसको पढ़ा होगा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, यह किसने सर्वप्रथम प्रतिपादित किया था कि सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है? अच्छा क्वेश्चन है, किसने प्रतिपादित किया था? तो कॉपरनिकस। कॉपरनिकस ने बच्चों हेलियोसेंट्रिक थ्योरी दी थी, हेलियोसेंट्रिक थ्योरी दी थी, ठीक है, या फिर सूर्य केंद्रीय सिद्धांत भी इसको हम बोलते हैं, सूर्य केंद्रीय सिद्धांत। आखिर ये है क्या? देखिए, पुनर्जागरण काल से पहले, है ना, यूरोप में जब पुनर्जागरण नहीं आया था उससे पहले क्या चलता था? उससे पहले चलता था भूकेंद्रीय सिद्धांत। क्या चलता था? भूकेंद्रीय। यहां पर इमेज है, है ना, पुनर्जागरण से पहले यूरोप में <clears throat> भूकेंद्रीय सिद्धांत चलता था। ऐसा माना जाता था कि पृथ्वी केंद्र में है और सूर्य और जो अन्य आकाशीय पिंड है इसकी परिक्रमा करते हैं, ठीक है। लेकिन बाद में पंद्रह सौ, सोलह सौ शताब्दी के आसपास कॉपरनिकस ने यह बताया कि सूर्य बीच में है, ठीक है, और सभी ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं, पृथ्वी भी इसकी परिक्रमा करते हैं। तो जब ये वाली थ्योरी दी गई थी, सॉरी, इसको बोला गया था जियोसेंट्रिक थ्योरी, ठीक है, और इसको बोला गया था हेलियोसेंट्रिक थ्योरी। ये बात आपको याद रखना है ना, सूर्य केंद्रीय सिद्धांत और भूकेंद्रीय सिद्धांत। ये दिया था किसने? ये दिया था टॉलमी साहब ने, ना, टॉलमी साहब ने ये सिद्धांत दिया था और इस सिद्धांत को दिया था कॉपरनिकस ने 1543 ईस्वी में, ठीक है, ये बात आपको याद रखना है। लेकिन कॉपरनिकस से भी पहले छठी शताब्दी में वराहमिहिर, जो चंद्रगुप्त सेकंड गुप्त साम्राज्य के अंतर्गत नवरत्नों में से एक थे, तो इन्होंने <clears throat> छठवीं शताब्दी में ही बता दिया था कि सूर्य बीच में है और सभी ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं। तो ये बात भी याद रखनी है, ठीक है। दोनों थ्योरी के बारे में याद रखना है, हेलियोसेंट्रिक थ्योरी और जियोसेंट्रिक थ्योरी किसके ने दी और क्यों दी, ठीक है। तो बच्चों ये 25 क्वेश्चन मैंने आपको डिस्कस कराए है ना, लेकिन 25 से ज्यादा करीब बहुत सारे फैक्ट हमने डिस्कस कर लिए। solar system में मैक्सिमम पार्ट हमने यहाँ पर रिवीजन कर लिया। solar system का एक थ्योरी लेक्चर ऑलरेडी मेरे प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। I think आपको लेक्चर या फिर सेशन आज का पसंद आया हो, या आ गया होगा। आगे जो और भी टॉपिक बचे हैं, जैसे कि महाद्वीप महासागर हो गया, माउंटेन्स हो गए, ड्रेनेज सिस्टम हो गए, इसके भी हम क्वेश्चन लाएंगे और जल्दी जल्दी फटाफट आपके एग्जाम से पहले हम इनको कंप्लीट कर लेंगे। आज का सेशन बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मैंने क्वेश्चंस बताए हैं और आगे कहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं ये भी मैंने आपको आज के सेशन में बताया है। तो आप प्लीज़ नोट डाउन करना, इसको ध्यान से पढ़ना, बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन है, काफ़ी बड़ा सेशन था, एक घंटे लगभग का ये सेशन हो चुका है, ठीक है। तो आपको ध्यान से पढ़ना है, काफ़ी महत्वपूर्ण सेशन है, आगे भी डेफिनेटली यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो फिलहाल आज के लेक्चर में इतना ही, बहुत ही जल्द अगले टॉपिक के साथ हम आपके सामने होंगे। यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं लाइव तो हमारी रूट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पर ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें और पढ़ते रहें। जय हिंद।